चंद्रपुर मार्ग पर चिंचाड़ा गांव के पास रविवार सुबह साढ़े आठ बजे के करीब तेज रफ्तार से जा रहे टैंकर कैप्सूल ट्रक ने बाइक को कुचल दिया, जिसमें बाइक सवार दो युवकों की मौत हो गई, जबकि एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। तीनों युवक शिथूर गांव के रहने वाले हैं। हादसे की सूचना मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया है। घटना के विरोध में मृतक परिजनों और स्थानीय ग्रामीणों ने घंटों तक राजमार्ग सात को जाम कर मुआवजा के लिए विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान सड़क के दोनों ओर वाहनों की लंबी कतार लग गई। लोगों को आवागमन में काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। प्राप्त जानकारी के अनुसार शिदुर गांव के रहने वाले युवक अजय मातुरकर और संकेत झाड़े ने 16 वर्षीय बालक अंकित मत्ते को चंद्रपुर में स्थित लोकमान्य तिलक विद्यालय में ले जा रहे थे। अंकित मत्ते लोकमान्य तिलक विद्यालय का छात्र था। गांधी जयंती के अवसर पर विद्यालय में कार्यक्रम था, इसलिए तीनों युवक नई यामाहा एफजेड बाइक से चंद्रपुर जा रहे थे। चिंचाड़ा गांव के पास डीएनआर ट्रांसपोर्ट की 18 चक्का टैंकर कैप्सूल क्रमांक M H thirty four A B eight six double seven ने तीनों बाइक सवार को कुचल दिया, जिसमें संकेत झाड़े 24 की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि 16 वर्षीय अंकित मते की इलाज के दौरान मौत हो गई और अजय मातुरकर की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिनका इलाज nagpur जिला अस्पताल में चल रहा है। घटना रविवार सुबह साढ़े आठ बजे की है। घटना के बाद परिजनों ने संकेत झाड़े का शव उठाने नहीं दिया। शव सहित रास्ता रोककर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। सुबह नौ बजे शुरू हुआ विरोध प्रदर्शन सात बजे तक चलता रहा। समाचार लिखे जाने तक भी प्रशासन ने इस तनावपूर्ण स्थिति का समाधान नहीं निकाल पाए। प्रदर्शनकारी पीड़ित परिवार को मुआवजा देने और ट्रांसपोर्ट कंपनी के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। तनावपूर्ण स्थिति को देखते हुए भारी मात्रा में पुलिस और दंगा नियंत्रण दल मौके पर मौजूद है।